आहस सरुकार अध्योगिक नितिक से हैद्राबाद आईटी कैपिटल के रूपे बेंगलूरू को पीछे छोड़ने में अग्रसर। मदर्देश में बीजेपी को लगेगा बड़ा जटका पुर्मंतरी दीपक जोशी कॉंग्रेस में हो सकते हैं शामिल। असन के सियम सर्मा का कॉंग्रेस परतंच बोले ना हमें राहुत से सीखने का समय है ना उने सिखाने का समय है। नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूँ आपके साथ ननिनी आदव वक्त हो चुका है उतर प्रदेश की बड़ी ख़बरों का रुख करते हैं ख़बर की और प्रियागराज में आज निकाय चुनाओ के प्रचार का आखरी दिन है ऐसे में योगी आदवतनात का प्रियागराज आगमन हुआ। जहां सियम और टेब्टी सियम के केश्वय प्रृसाद मौरे ने पार्टी प्रत्याशियों के पक्ष में प्रचार क्या। वहें इस जौरान सीम योगी ने प्रियाग राज की धर्टी को नमन क्या इस जौरान उन्होंने क्या कुछ कहा चलिए आपको सुनाते हैं वायो वेला अमर सहीद पंडित चंसेकर आजात के बल्दानी भूमी भी है और महामना पंडित वदन महान मालवी जी की भी कर्म साधना की अस्तलिव ही है प्रियाग राज अपनी आध्यात्मिक साधना की द्रिश्ट से भी और इस भौतिक जगत में नियाए पानी के लिए भी पुरिय प्रदेश की 25 करोड जनता इसी प्रियाग राज की धर्ट आईपेल 2023 में रॉयल चैलेंजेस बैंगलोर और लखनौर सुपर जायंस के बीच मैच में विराट कोहली काफी अक्रामक अंदाज में नजर आए मैच के दौरान कई खिलाडियों में जड़ब हो गई विराट कोहली और गौतम गंभीर के बीच हुई जोड़दार जड़ब के बाद BCCI एक्शन में है बोड ने विराट कोहली गौतम गंभीर और नवीन उलहक तीनों खिलाडियों पर भारी शुर्माना लगाया है विराट कोहली और गौतम गंभीर पर मैच फीज का 100 फीज़दी तो वही नवीन उलहक पर 50 फीज़दी जुर्माना लगाया गया है बताने कि ये पूरा मामला लकनव की पारी के सतरवे ओवर में शुरू हुआ था जब विराट स्टम के पीछे से दोड़ते हुए आए और नवीन को देखकर कुछ इशारा किया इस पर अफगानस्तान के नवीन भी उनके करीब आ गए और दोनों में बहस शुरू हो गई बाकि खिलाडियों ने बीच बचाव की कोशिश की तो कोहली और अमित मिश्रा के बीच भी बहस हो गई जादा जानकारी के लिए इस खबर पे हमारे साथ समवादाता विवेक शाही जुडेंगे विवेक लखनो के मैदान में खिलाडियों ने आपस में घामासान कर लिया वराट और गौतम गंभीर के बीच थोड़ी से छड़ब देखने को मिली विवेक से हमारा संपर्क तूट गया है बता दे कि विराट कॉली और गौतम गंभी ने आपस में भड़े वाई एक्शन में बीच थी जाई दोनों की फीसों में कटवती की गई है आपको बता दे कि 100 प्रतिशत फीसिदी काट दी गई है बीची से आई के तरफ से बड़ा एक्शन लिया गया है अफगानस्तान के नवीन उन भी उनके खरीब आगे बता दे कि लखनओ के मैच में और बीच और लखनओ के बीच में जड़प हुई है नवीन पर उनके खरीब आ गया दोनों की बहस सुरू हो गई बाकि खिलाडियों ने बीच बचाओ की कोशिश की तो कोहली और अमित बिश्रा के बीच भी बहस हो गई है जादा जानकारी के लिए इस खबर पर फिर से हम रुक करेंगे विवेक शाही की तरफ विवेक गौतम गंफिर और विराट कोहली के बीच मैच के दौरां थोड़ी सी जड़प देखने को मिली है जिसको लेकर बीचिया बीचिया जो एक्शन मोड में नजर आई है इसके बाद अगर देखा जा तो विराट कोली का सभाव भी बिल्कुल अग्रेसिव है, कई बार जो है, इस तरी के स्टीजी उनके साथ भी देखने को मिली हैं, लेकिन कल जब महसमापती के बाद अफगानिस्तान के खिलारी, नवीनूल हक ने विराट कॉलिज से कुछ काज, इसके उनकी बात दिगड़ गई है, बाद में लखनव के जो मेंटर है वो गौतन गबीर उनके पास जाते हैं, मामले को तूल मिलता है, बढ़ता हो मिलता है, तो वो अपनी टीम को डिफरेंट कर रहे थे, इसके बाद ये कहना हुआ कि गंबीर और कॉलि में कुछ बातचीत हुई, और ये जो बातचीत है, जिस तरीके से आप जिखाई यारी को वीडियो जो है बखाटा गंबी और कॉलि की विच्का वारत किया रहा है, इसके पहले भी आइचेल में ही गौतन गंबीर और कॉलि के भी तूटू में हो चुका है, अब बात ही है कि अब विशी सियाई ने क्रेशन लेते हुए, सबकी मैच फीज जो है, वो काटी है, जिस जब मैच के बाद हरवर सिमिर सिस्थान को ठप पर जर दिया था, तो ऐसे भी चीजे क्रिकित के मैदान में खालकर आई पेल में देखी गई है, एक दूसरे से खिलाई जड़ब करते रहते हैं, वो इमोशन होता है कि इनके साथ एक एगरेशन होता है, इसमें फ्लोपों मे बाहर निकल जाता है, तवाम शानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका विवेग, और रया बस्पा जिला यूनिट लगातार पार्टी विरोधी गत्वीदियो में कारे कर रहे नेताओं को निकाल रहे है, इसी क्रम में बस्पा जिला यूनिट ने पुरो जी शुकला के भाई लाल जी शुकला भी पिछले विधान सभा चुनाओं में सिकंद्रा विधान सभा सीट से बस्पा के प्रत्याशी थे और इस बार भी लाल जी शुकला ने नगरपाली का परिशद में बस्पा के घोशित प्रत्याशी मुनापाल के खिलाफ निर्दलिय पर्चा भरा है और वो लगतार और या नगरपाली का परिशद में वोट मांग रहे हैं जिसके कारट बस्पा जुलाद्यक्ष कमल गौतम ने प्रेस नोट चारी कर पुरो राज्यमंत्री वविधायकर राम जी शुक्ला और लाल जी शुक्ला को निश्कासित करने का विग्य नगर निकायच नौब में टिकट को लेकर सरगर्मी बढ़ती जा रहे हैं ऐसे में संभल से सपाविधायक नवाब इकबाल महमूद इस्थाने लोगों के गुस्से का शिकार बने हुए हैं उन्होंने कहा कि समाजवादी पार्टी के जुलाद्यक्ष असकर अलियंसारी ने हाजी अनिस को भरोसा दिया था कि टिकट मेरी जेब में है लेकिन टिकट नहीं दिया गया इसको लेकर काफी गुस्सा है वह इस्थाने लोगों ने समाजवादी पार्टी को खुब भला बुरा भी खा यहां तक कि उन्होंने सपा का बाइकॉट करने की बीचे ताम नी दी इस्थाने लोगों ने का अगर हाजी अनिस ने भी हमारा साथ नहीं दिया तो हम हाजी अनिस को भी बॉईकाट कर देंगे ऐसा माना जा रहा है कि यह अनसारी समाज निर्दली प्रत्याशी फराना या सीन को भी समर्थन कर सकते हैं अनसारी समाज एक जुट होकर एक प्रत् में समर्थन देनी की बात कह रहा है पोरनपूर पुलिभीत में भ्यस्ट आलादिकारियों की सडक में ठेकेदार मानक के अनुरूप कारे किया जा रहा है आपको बताते चले की नवोद्या धनेश से लिंक रोड पर पीड़ाबलूडी का घट्या क्वालिटी का कारे चल रहा है जिसमें कम रोड़ी और कम बज़री कम कोलतार का लगतार प्रयोग किया जा रहा है बोरिंग की जगा रेत भी डाली जा रहे है नवद्या धनेश से आनन्द पूर जाने वाले मार्कबर पीड़ाबलूडी का कारे चल रहा है वहां के ठेकेदार के द्वारा घट्या क्वालिटी और मानक के अनुरूप कारे किया जा रहा है और जहां एक और सरकार के द्वारा बच्चों को सक्षा और स्वक्षता प्रदान करने की बात कही जा रहे है वही ठेकेदार के दारा बाल भी श्रम करवाय जा रहा है कई नावालिक बच्चे कारे करते भी नजर आये हैं खबर गाजीपूर से है जहां नगर निकाय चुनाओं के मद्दे जनलजर डेप्टी सियम केशो मौरे ने चुनामी सभा को संबोधित किया शहर के आमखाट उस्ति गांधी पार्क में बीजेपी प्रत्याशों के समर्थन में डेप्टी सियम केशो मौरे ने सभा की वहीं जोरान केशो मौरे ने कहा कि यूपी और देश में आपके समर्थन से बीजेपी की डबल इंजन की सरकार है गाजीपूर नगर पालिका में पाच बार से कमल खिल रहा है अगर इस बार सिक्सर लगा दीजेगा साथी उन्होंने कहा कि सपा बसपा कॉंग्रिस अंतिम सांस ले रहे हैं सपा बसपा कॉंग्रिस ने सिर्फ राजनीती का अपराधी करण किया है जोश फढ़ने का काम आमाद्मी पार्टी के सांसत संजाय संबल पहुचे जहां उन्होंने आमाद्मी पार्टी के प्रत्याशी इफिजाख खान के पक्ष में युवाव में जोश भरा इस वरान उन्होंने कहा कि शेहरों की सफाई के लिए जाड़ू जरूरी है इस बार संभल की जनता जाड़ू चला कर आम आदमी पार्टी को मौका देगी आम आदमी पार्टी ने भारतिय जनता पार्टी को दिल्ली में तीन बार हराया है नगर निकाय चुनाव में आम आदमी पार्टी पुरी मजबूती के साथ चुनाव लड़ रही है इस बार संभल से बड़ा परिवर्तन देखनी को मिलेगा समाज को और पढ़ने का काम किया vous उपर से नहीं है राम अंदर से राम के हैं इसल ere योगी बंदे कमाल के गाने पर तर्यक्ते हुए भाश्वा कारेग करताओं का व हिजियो वायरल ہو रहा है और यह डगर पालिका से अध्यक्ष पत के उमिद्बार भाश्वा प्रत्याशी राशकुमार दूबे के जन संपर्ग के दौरान युवाओं में दिखा काफे उस्सा और जोश नजर आया वोट मांगने के दौरान युवा कारेकरता नास्ते थिरक्ते दिखे सदा नगर पालिका छित्र का ये पूरा मामला है बतादे कि बीजेपी कारेकरताओं का एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें वो एक गाने पर थिरकते हुए नजर आ रहा है वही वोट मांगते समय गाने पर वीजेपी के कार्यकरता और वहां के प्रत्याशी आपको बताते हैं शूमते हुए नजर आ है जिसका वीडियो शोचल मीडिया पर तेजी से वारल हो रहा है जाहिद जानकारी के लिए इस खबर पर हमारे साथ समय दाता जाहिद जुडेंगे जाहिद बीजेपी कार्यकरताओं का एक वीडियो वारल हो रहा है जिसमें वो बीजेपी के गाने पर फिरकते हुए नजर आ रहे हैं तमाब जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका जाहिद आपका जाहिद फिरोजाबाद में प्रत्याशी लोकतंत का गला घोड़ते हुए नजर आ रहे हैं बतादे कि नगर निगम के वार्ड नमर पचीज से बीजेपी प्रत्याशी का पैसा से भरा लिफाफा बाढ़ते हुए एक वीडियो वारल हो रहा है वीडियो के अधार पर प्रत्याशी अपने स्ट्रीकर लगे लिफाफे में पैसे रखकर बहिला को देते नजर आ रहे हैं वही प्रत्याशी की सुरक्षा में तैनात एक पुलिस कर्मी भी वीडियो में दिखाई दे रहा है वीडियो देख कर लोग जम कर विरोथ कर रहे हैं बताया जा रहा है कि लिफापे में भाजवा प्रत्याशी मौनेंद्र यादों ने 1000 रुपे रखे हुए थे वीडियो में साफ दिख रहा है कि वौर्ड नमबर 25 से भाजवा प्रत्याशी चुनाव आयो की गाइडलाइन्स के धज़्या उड़ा रहे है तो बीजेपी प्रत्याशी ने बोटरों को पैसे बाटे हैं जसका वीडियो शोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है बताया जा रहा है कि बीजेपी प्रत्याशी लिफापे में एक एक हजार रुपै वोटरों को बाट रहे थे जसका वीडियो शोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है वहीं प्रत्याशी के साथ एक बुलस कर्मी भी नज़र आ है साफ तस्वीरों में साफ तौर पर दिखा जा रहा है कि बीजेपी प्रत्याशी जो है लिफापे में एक एक हजार रुपै वोटरों को बाट रहे नज़र आ रहे है बस्पा पार्टी के जुलाध्यक्ष और आया द्वारा पांश पदाधिकारियों को अनुश्या से हिंता के चलते पार्टी से नश्कासत किया गया जिसके चलते लगबग आधा सेक्रा कारेकर ताउन ने बस्पा का दामन छोड़ते हुए निर्दली प्रत्याशी के समर्थन में वोट मांगा जिसके चलते बस्पा जुलाध्यक्ष त्वारा पांश पदाधिकारियों को अनुश्कासत किया गया वही पाठ पदाधिकारियों को बतादे कि पांश पदाधिकारियों को अनुश्कासन को लेकर इन पदाधिकारियों का समर्थन करते हुए लगबग आधा सेक्रा बस्पा कारेकरताओं ने बस्पा का दामन छोड़ते हुए निर्दली प्रत्याशी रामकुमार बस्ती की प प्रीमू मायावदी के साथ है। उसने पांस साल जनता के साथ क्या किया है उसका जनता प्यारा तारी को जवाब देगी। जनता करके और भाती जन्दाबारी के अबिन पुर्वाल को वस्वा में समिट करके और तिकित दुर्वार के बुर्ण समाज पार्टी का अपमान किया है। जिन खलाए जो जमीनी कारकरता थे जिन्होंने सब समाज को लेके बोजन समाज पार्टी को दुवियापूर और यहां में बढ़ाया जो आमारे वो निष्टावान कारकरता पार्टी से निकाले गए हैं। उनके पर्च में मैं पवन किवारी सवन मोचा का विधान सवा अध्याश बोजन समाज पार्टी से इस्थीपा देता हूँ। जुडेंगे। कई पदाधिकारियों ने बस्पा का नामन छोड़कर निड्द्यलिय प्रत्याशी के लिए वोट पांगा है। जिन अब आपको बता दो कि बस्ता सुप्रीम दोरा एक लेटर जानी किया जाता है जिसको लेटर को जिला जिलाज्जस से पास अभी बिजा पर पहुंचता है वहाँ पर जिलाज्जस दौराफ पालों उसका किया जाता है उन्हीं को नाराज होकर आज उन्होंने दोरी कर्म कर रहे हैं आज उन लोग नाराज होकर उनके साथ में अधिक लोग भी निजलीव में चले गए हैं तमाम शानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका चाहिद हर दोई पाली कस्मे में नगर निकाय चुनाव के मद्दे नजर पहला मिलिटरी फोर्स और पुलिस बल के साथ एसीपी ने फ्लैग मर्च किया बतादे कि पाली कस्मे में नगर निकाय चुनाव को देखते हुए एसपी पश्यम सीओ और प्रभारी नरक्षक ने पैरा मिलिटरी फोर्स और पुलिस बल के साथ स्लैग मार्च किया एसपी ने नगरवासियों से अपील करते हुए कहा कि निर्विक होकर मतदान करे किसी से ज़ने की जरूरत नहीं है कर्षि कानपूर में वर्ड नबर अनवर गंज शेतर बेकन गंज जो ग्यान चोराहा बने कॉंग्रेस प्रत्याशी नूर आलम अजू कुरेशी के का रियाले का उध्भाटन किया ग्या वरिष्ट कॉंग्रेसियों द्वारा किया जिसमें मुख्य रूप से नगर अध्यक्ष नौशाद आलम मंसूरी और पुर्व नगर अध्यक्ष ने केक और फिता काट कर कार्याले का उद्धाटन किया। इस वरान कानपूर शहर के कॉंग्रेस पार्टी के वरिष्ट नेदा मौझूद रही। प्रियाग्राश शहित के परानी पूर शित इज भट्टे के समीब बारिष के दौरान अकाशिय बिजली गिरी जिसके जद में आने से दो लोगों की मौके बरी दर्दनाक मौत हो गई। जबकि दो लोग गंभी रूप से घायल हो गये। घटना को लेकर मौत के परिष्णों समेत इलाके में कोहरा मच गया। अब ये के लिए उत्तरपदेश की खबरों में बस इतना ही देशुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे ये प्राहिम टीवी। आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार।